कर दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर अब उन्बोक्सिंग को रिव्यू करेंगे फ्लेयर की बहुत ही सुपर पॉपिलर जो है फाउंटेश पैन का तो आज हमारे पास है फ्लेयर की इंकी सीरीज की कार्बोनिक्स पैन जो की पूरी ब्लेक बोडी बेस कार्बोनिक्स पैन ह तो यह जो है काफी पॉपिलर दस्वी वारवी रिख्शा के बच्चे होते हैं उसके अंदर उसके अलावा जो है डॉक्टर्स, एंजिनियर्स, अकाउंटर्स होते हैं इसको इसको उसको करते हैं सिगनेचर पैन के रूप में और नॉर्मल जो है प्रिस्क्रिप्शन लिख बहुत है तो किसे को बड़े पर गिफ्ट भी दे सकते हैं इसको और उसके लाबा चली इसको, हम पीछे का हिस्सा देख लेते हैं इसको कैसे इसका कटिज को मुझते नहीं है को किरने क्टीज को सबुआ होया जाता है और क्टीज करना है चुल हरिक देख DOC नूरीने तो इसकी प्रोसीजर भी दिखाई है और इसकी प्राइज यहां पर दिखाई गई पचास रुपए और इसकी बेस्क्पाय लिंक जो है वहां से आप इसको फॉर्चेस कर सकते हैं उसके लवाज फ्लेयर कहां पर है उसका प्रोडक्शन यूनिट और उसका कस्टमर के और उसकी वेबसेट के डिटेल भी ली गई है उसका सोचल मेडिया के डिटेल भी आपर ली गई है तो चलिए अब जो है इसको हम एक बार खोल लेते हैं तो एक्चल मैं इसका रीवीव मे अगर आगे और चींग करें कर्के स्टकू दिखाए इसब्ञें कांड करने कम आपम में श्मार किया आपician के गखाओं और आहे जिस्टा है एली आछे से दाले आपन आगे अर्रोम होता है थी रिवाम होता है आपको को आणि तो हैं चिल वो पाइप के अंदर इंक फ्लो शूरू हो जाएगा और यह जो काटी जो अच्छे तरीके से इसमें क्लिक होने के बाद फीट भी हो जाएगी और बाद में आप इसको यूज कर पाएंगे बेढ़क जो काफी बसक्त लग रहा है जो थे ब्लेक बोडी वाली पेंगे बहुत ही पसंद आती है आप इस तरीके से आगे का पार्ट अर यह वाला जो आगे का नोभ है इसका वह भी जो है छोटा सा ही बाहर निकला है इस वार निकला है इसको पलास्टीक से कवर कर लिया है बढ़ी अलग रहे हैं इसको भी खोल देता हूँ तो इस तरीके का दो पार्ट हो गया यहां पर देख सकते हैं कि यह सफेद वाला जो पार्ट है वह पाइप है और नोकीला भी होता है इसके अंदर जो है कार्टीज का पटलाइस सा जो है इसको आपको अच्छे से बेठा के इसको इच्छे से प्रेस करना है जिससे की ससील भी तूट जाएगा और यह कार्टीज के अंदर बेठ भी जाएगी और बाद में इसको आपको बंद कर देना है इस तरीके से और फिर इसको दो-तिन बारे से जटके लगाना है जिससे की यह वाला जो पूरा पार्ट है इसक क्या क्या हो सकता है क्या क्या चीज है इसकी प्राइस क्या है इस ग्रिप कैसी है ग्रिप भी काफी बढ़िया है और कॉलिटी भी बढ़िया आती है इसकी फ्लेयर जो है उसके अंदर प्रोक्सिमेटली पचा सकती है और में उससे भी ज्याजा हो सकती है तो बारे-बारे कर आपके हम सभी fountain pen का इस तरीका से unboxing review करेंगे और in future जब मेरा YouTube concerning start हो जाएगा तो मैं एक special video बनाने वाले हूँ जिसके अंदर हम approximately 100 pen को जो है अच्छी तरीका से test करेंगे अलग-अलग situation के हिसाब से, अलग-अलग जो इसके user से उसको किस तरीकी pen पसंद होती है, कौनसी grip वाली, कौनसी length वाली जो होती है, कौनसी point वाली pen वो सभी चीजे जो है, हम वीडियो में टेस्टिंग करेंगे और दिखाएंगे तो आज की video प्रसितना ही, आप अगर इसको purchase करते हैं तो आपको यह pen कैसी लगी इसका review आप comment section में, बता सकते हैं, इसकी cartridge की price जो है मैं description में दे दूँगा और उसके अलावा एक और चीज बता दे, कि आपने आज तक कौन-कौनसी pen को use किया है, और सबसे बड़िया pen आपको कौनसी लगी तरहियोग आपको, इसके अलावा आपको लाइट में क्या करना है, आपको जो है एक्टर बनदा है महलेटयो जोकी बनना है,awkा districtma, क्रिकेटर बनना है, क्या करना है, डॉक्ड़में ऐन इंजिनिर बनना है, जो भी करना है आप अलएट्यों कमेंट शेक्शन में वाज़ु बसितना है, thank you, goodbye, enjoy your life, all the best.